सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज का टॉपिक जैसा कि दिख रहा होगा आपको, बहुपद Polynomial, ये क्लास नाइन्थ और टेंथ दोनों ही क्लासेस में है। तो ये जो इंट्रोडक्शन है ये दोनों क्लासेस के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये वीडियो हमारा हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, इसलिए हिंदी वाले अपना हिंदी वर्जन देखें और इंग्लिश भी समझ लें, और इंग्लिश वाले इंग्लिश में सुने लेकिन हिंदी ना समझें, क्योंकि हिंदी समझ में उनको आएगी, आ जाएगी, वैसे कम कम आएगी। देखिए बहुपद क्या होता है ज़रा समझिएगा। हमको नाम से लग रहा है कि बहु माने बहु, वो वाली बहु नहीं है। मुझे बहुवचन आपने पढ़ा होगा ना, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तो बहुत सारे। और पद माने टर्म, जहाँ बहुत सारे टर्म होंगे, polymers maximum, sorry so many, बहुत सारे, तो बहुत सारे टर्म जहाँ होते हैं उनको हम कहते हैं Polynomial, ठीक है। जैसे मान लिया मैं आपसे कहूँ भाई सेवन एक्स वाई जेड, इसमें कितने टर्म हैं, तो आप कहेंगे वन टू थ्री फोर, है ना, फोर है ना, नहीं गलत है। देखिए पहली बात तो टर्म को जो डिसाइड, डिसाइड करता है कितने टर्म है, वो ये इसके बीच में इनटू का साइन लगा है, इनटू नहीं डिसाइड करता, प्लस माइनस करता है। अगर हम, हम कहें कि एक्स सेवन और एक्स के बीच में कौन सा साइन है, तो साइन लगा हो या न लगा हो, ये मल्टीप्लाई का साइन होता है, गुणा का साइन होता है। इनटू वाई होगा, इनटू जेड होगा, तो इनटू में जितने टर्म लिखे होंगे ये सब एक टर्म होते हैं, पहली बात, ठीक है। अगर बीच में हम सेवन एक्स और यहाँ प्लस लगा दें फोर, तो ये जो है टर्म को डिवाइड करता है, तो एक टर्म ये हो गया और प्लस लग गया तो एक उधर हो गया, प्लस एक तरीके से ब्रिज का काम करता है, डिवाइड कर देता है, बांट देता है। तो अगर यहाँ पर मान लिया प्लस का सिक्स वाई भी होता तो एक दो तीन टर्म हो जाते, ठीक है। तो प्लस या माइनस टर्म को डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं करता। डिवाइड जो डिवाइड होता है यानी कि जो भाग होता है वो उसको टर्म को अलग-अलग नहीं करता, ठीक है। तो ये है Polynomial. इसमें कुछ बातें पहले समझ लेते हैं, फिर हम एक्सरसाइज पे आते हैं। कुछ बातें समझाएंगे, बहुत डिटेल में हम उतना जाएंगे जितना जरूरत है आपको, जरा समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पर दो प्रकार के टर्म आएंगे। जैसे मैं कहूँ फाइव, पाँच, पाँच एक फिक्स संख्या है, अलग-अलग जगह आप फाइव लिखोगे तो क्या उसका मान बदल जाएगा? नहीं बदलेगा। तो इसको कहा जाता है कांस्टेंट टर्म। ये कैसा टर्म है? ये कांस्टेंट है, जिसको कि अचर कहते हैं। ये अचर है। चर माने होता है जिसकी वैल्यू चेंज होती है, जो बदले वो चर है, ठीक है। और अचर माने जिसकी वैल्यू ना बदले, ठीक है।
और अगर यहाँ पर x के टर्म में कोई चीज़ आ जाए या y के टर्म में आ जाए या z कुछ ऐसा आ जाए, ये सब चर कहलाते हैं, ये चर कहलाते हैं, इंग्लिश में इसको वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। तो अगर x y z ऐसे कोई टर्म हो तो उनको हम वेरिएबल कहेंगे, यानी कि चर कहेंगे, और जो फाइव सेवन सिक्स हो इन्हें हम अचर कहेंगे, कांस्टेंट कहेंगे। इसकी वैल्यू फिक्स रहती है, चेंज नहीं होती है, ठीक है। अब Polynomial कोई भी टर्म अगर लिखे हैं उन्हें Polynomial कब कहा जाएगा, कैसे आप कहेंगे भाई वो Polynomial है या वो बहुपद है? तो आप कहेंगे अभी आपने बताया बहुत सारे पद हों, नहीं वो तो ठीक है, बहुत सारे पद हों, बहुपद होता है, Polynomial होता है, लेकिन उसके में एक कंडीशन होती है, जरा ध्यान से समझिएगा। जो चर होता है ना, उस समीकरण में, उस बहुपद में जो चर है, जो वेरिएबल है, उसकी डिग्री हमेशा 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 पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। पहली कंडीशन है, यानी कि यहां कंडीशन है the power of variable, power of vari-, variable should be positive integer. पहली कंडीशन पॉजिटिव इंटीजर, यानी कि चर की घात, क्या लिख रहा हूं, चार नहीं है, चर की घात, मेरी जरा राइटिंग गंदी है, धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, जीरो हो सकती है, पूर्णांक होना चाहिए, पहली कंडीशन है, पहले आप समझ लीजिएगा, ठीक है। यानी अगर मैं आपसे कहूं कहीं पर x की पावर फाइव लिखा है तो हम कहें क्या है बहुपद है, तो आप कहेंगे yes, because x is variable, x एक चर है और उसकी पावर पॉजिटिव है। लेकिन अगर मैं कहूं कि अंडर रूट x, क्या ये वेरिएबल मतलब ये Polynomial है? ये नहीं है, क्योंकि आपने इसके पहले वाले चैप्टर में नाइन्थ में और टेंथ क्लास में जब आप पहुंच गए होंगे तो नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि इस रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू, ये पावर वन बाई टू लिखी है ना, इसलिए ये आपका Polynomial नहीं होगा। तो Polynomial की पहली जो एसेंशियल कंडीशन ये है कि भाई जो पावर होती है ना x की, वेरिएबल की, जो भी उसमें वेरिएबल हो, x के पदों में दिया हो, y के टर्म में दिया हो, t के टर्म में दिया हो, जो भी दिया हो उसमें, ठीक है, तो उसकी पावर हमेशा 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 धनात्मक पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव इंटीजर ही होनी चाहिए, ठीक है। अब हम कुछ बातें और बताते हैं, पूछते हैं आपसे कि ये Polynomial है कि नहीं है, ठीक है। मैं इसको एग्जाम्पल को देता हूं और आप इसको देखिए कि Polynomial है कि नहीं है। अगर मैं कहूं कि three x square plus five x plus four ये Polynomial है, तो आप कहेंगे हाँ। क्यों? देखिए थ्री कांस्टेंट है, फाइव कांस्टेंट है, फोर कांस्टेंट है, एक्स की पावर जो है वो टू है। टू कैसी संख्या है? पॉजिटिव इंटीजर है, धनात्मक पूर्णांक है। इसमें इसमें एक्स की पावर क्या है? वन है। वो भी सभी टर्म होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कोई एक टर्म पावर टू हो जाए एक रूट हो जाए, नहीं चलेगा, सब में पॉजिटिव होना चाहिए। और इसमें एक्स है नहीं, अगर एक्स है नहीं तो जीरो है, जीरो हो सकता है, तो ये Polynomial है। समझ में आ गई बात? क्यों? क्योंकि आप कहेंगे जो वेरिएबल हैं, जो चर हैं, उनका पावर कैसा आ रहा है? उनका पावर पॉजिटिव इंटीजर आ रहा है, ठीक है। जैसे मैं आपसे कहूं कि ये बताओ, अगर ये दिया है three upon x square plus four x plus five, तब बताओ ये है कि नहीं है? अब आप कहेंगे है, क्योंकि भैया एक्स की पावर टू है। लेकिन भाई साहब, बहन जी, जो भी हैं आप, अपान में तो लिखा है ना, इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये बन जाएगा three x power minus two plus four x plus five. यहाँ पावर निगेटिव आ गई ना। और पहली कंडीशन क्या कही गई कि पावर शुड बी पॉजिटिव, जो घात है वो धनात्मक होनी चाहिए। तो ये Polynomial साहब नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? तो आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि पावर इसकी निगेटिव है, इसलिए Polynomial नहीं होगा। आगे मान लिया हमने आपको कहा three under root x plus four x square plus seven, ये है कि नहीं है? अब ये घुस गया करके रूट के अंदर, संख्या रूट के अंदर हो सकती है। देखिए ये जो वेरिएबल हैं, जो धना, जो आपके चर हैं, वे उनकी पावर जो है वो रूट में नहीं होनी चाहिए, निगेटिव नहीं होनी चाहिए, ये Polynomial नहीं होगा। लेकिन अगर मान लिया ऐसा लिखा हो root three x square plus one upon seven x plus six, अब बताओ ये है कि नहीं है? संख्याओं को मत देखिएगा, आप जो उसमें वेरिएबल है, जो उसमें चर है, उसको देखिएगा। x की पावर टू पॉजिटिव है, x की पावर वन पॉजिटिव है, यहाँ x पावर जीरो है। आपको इस रूट से मतलब नहीं है क्योंकि ये कांस्टेंट पे चढ़ा हुआ है, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो ये Polynomial को पहचानने का तरीका होता है, ठीक है। अब Polynomial को कुछ नाम है, देखो नाम देने के अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं, स्टैंडर्ड होते हैं। जैसे आप किसी को नाम देते हैं कलुआ, भुरवा, भोरा कलर, काला कलर, तो कलुआ आ गया, यानी कलर के हिसाब से आप दे रहे हैं। लंबू, छोटू, ठिनगू, हाइट के हिसाब से आपने नाम दे दिया, गंजू, बालों के हिसाब से नाम दे दिया। वैसे ही Polynomial में भी नाम है। तो एक तो हम इसका नाम देंगे according to number of terms, पदों की संख्या से उसके नाम होंगे, और दूसरा उसकी डिग्री से उसका नाम बनेगा, ठीक है। तो इसके नामनक्लेचर कैसे होता है जरा समझिएगा। तो पहले तो आपने पहचानना सीख लिया कि Polynomial यानी कि बहुपद कौन होगा कौन नहीं होगा, ठीक है। अब मैं उनका नामनक्लेचर बता रहा हूं कि उसको नाम कैसे आप देंगे। देखो ध्यान से, सावधान।
अच्छा, नंबर ऑफ टर्म्स अभी हमने बताया कि भाई नंबर ऑफ टर्म्स पहचानेंगे कैसे, यानी कि पदों की संख्या कैसे आप जानेंगे, पदों की संख्या। ये पद है, पद माने <laughs> पद माने <laughs> टर्म्स होता है, गलत मत सोचिएगा। अब सुनिए ध्यान से, एक पद दो पद ऐसे टर्म होते हैं। हमने कहा था अगर सेवन एक्स हो तो कितने टर्म है, सेवन और एक्स के बीच में कौन सा साइन मैथमेटिक्स का लगा है? मैथमेटिकल ऑपरेशन के चार साइन होते हैं, प्लस यानी जोड़ना, माइनस यानी माइनस करना यानी घटाना, मल्टीप्लाई यानी गुणा करना, डिवाइड यानी भाग करना। तो इसके इसके बीच में मल्टीप्लाई का साइन है और मल्टीप्लाई का साइन टर्म को डिवाइड नहीं करता, ये एक टर्म है। अगर प्लस का कुछ लिखा हो तो दो टर्म है, या मान लिया कहीं पर लिखा हो three x square plus seven x minus six, तो तीन टर्म है। डिवाइड करेगा ये टर्म को, ठीक है। मल्टीप्लाई और डिवीजन मतलब भाग का साइन टर्म्स को अलग अलग नहीं करता है। तो टर्म्स के नाम कैसे रखेंगे, ठीक है, नॉमेनक्लेचर कैसे इसका किया जाएगा, नामकरण संस्कार कैसे किया जाए कि किस हिसाब से इसका नाम रखा जाए। तो देखिए ध्यान से, अगर वन टर्म हो यानी कि एक पद हो तो उसको हम कहेंगे, उसका नाम देंगे मोनोमियल। मोनोमियल, मोनो माने वन होता है, ठीक है, मोनोमियल। जैसे मोनो सॉन्ग आपने सुना होगा, एक आदमी गाना गाता है तो मोनो सॉन्ग होता है, ठीक है। मोनोमियल यानी एक पदी कहलाता है जिसमें एक टर्म हो। जैसे हमने कहा सेवन एक्स वन टर्म है, ठीक है। जैसे मैंने कहा nine x square one term है। हमने कहा सिक्स, आप कहेंगे अरे इसमें तो एक्स है ही नहीं है, एक्स की पावर जीरो है इसमें, तो वन टर्म है। तो जहां पर नंबर ऑफ टर्म्स एक होगा उसको हम क्या कहेंगे, वन टर्म के लिए मोनोमियल या एक पदी कहा जा, कहा जाता है, ठीक है। अगर कहीं टू टर्म्स हो, दो पद हो, द्विपद हो, द्विपद, तो इसको कहते हैं बाइनोमियल। बाइनोमियल यानी द्विपदी, दो पद हो। पद को डिवाइड कौन करता है, प्लस और माइनस का साइन। तो जैसे मान लिया हमने लिख दिया सेवन एक्स यहां पर था, हमने लिख दिया सेवन एक्स प्लस फोर, कितने टर्म हो गए, दो टर्म हो गए, ठीक है। मैंने नाइन एक्स स्क्वायर किया, हमने कहा nine x square plus seven x, कितने टर्म हो गए, दो टर्म हो गए। तो जहां पर दो टर्म होंगे उस बाइनो, उस Polynomial का नाम क्या होगा, दैट इज बाइनोमियल, ठीक है। अब अगर तीन टर्म हो गए, थ्री टर्म्स हो जाए उसमें, थ्री टर्म्स, तो उसको कहते हैं, क्या कहेंगे, एक के लिए मोनो, दो के लिए बाई, तीन के लिए ट्राई, ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल त्रिपदी, त्रिपदी यानी कि जैसे हम लिख दें nine x square plus seven x plus seven, जैसे लिख दें हम nine x cube plus seven x square plus eight, कुछ भी लिख दीजिए, ये क्या लिखा उससे कोई मतलब नहीं है। नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो कितने होने चाहिए, तीन होने चाहिए, ठीक है। तो ये आपके हो गए नंबर ऑफ टर्म्स के हिसाब से, ठीक है। और अगर तीन से ज़्यादा है तो तीन से ज़्यादा है तो उसको हम Polynomial कहेंगे, Polynomial बहुपद। देखिए बहुपद ये भी है, Polynomial ये भी है, लेकिन इसका एक निक नेम हो गया लंबू आदमी वो भी है, गंजू आदमी वो भी है, कलुआ आदमी वो भी है, केवल उसको थोड़ा सा आपने उसका एक निक नेम दे दिया। तो अगर एक टर्म है तो मोनोमियल एक पदी, दो पद है बाइनोमियल द्विपदी, तीन टर्म है ट्राइनोमियल त्रिपदी, है वो Polynomial लेकिन उसका एक और अलग से नाम दे दिया गया। तो ये आपके टर्म्स के हिसाब से उसका नामनक्लेचर है, कैसे नाम रखे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें है भाई Polynomial इन वन वेरिएबल, एक चर वाले, एक वन माने एक, वेरिएबल मतलब चर वाले बहुपद, और Polynomial का मतलब होता है बहुपद। जरा राइटिंग गंदी है देख लीजिएगा, हिंदी वाले अपना हिंदी वर्ड देखें केवल। देखिए नाम से लग रहा है कि किसी Polynomial के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें जो चर होगा वो एक होगा, या तो एक्स होगा या तो वाई होगा या तो जेड होगा, ठीक है। तो जैसे मैं ऐसे लिख देता हूँ seven x square plus six x plus four, तो केवल एक्स है ना इसमें, मतलब भाई जो one two three four five ये तो गिनतियाँ होती हैं, काउंटिंग नंबर्स होते हैं, ये कांस्टेंट होते हैं। X Y Z P Q R जितने भी आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट यूज किए जाते हैं वो सब वेरिएबल होते हैं, वे सब चर होते हैं, ठीक है। इसमें कुछ नाम और आएंगे। एक तो आपसे पूछा जाएगा कोफिशिएंट निकालिए, कोफिशिएंट निकालिए, ठीक है। इसको हिंदी में क्या कहा जाता है, कोफिशिएंट को नाम दे सकते हैं आप, इसको गुणांक कहते हैं। क्या कहते हैं? गुणांक। अगर हिंदी में आपको वर्ड से परिचय हो तो गुणा माने गुणे में, अंक माने अंक, मल्टीप्लाई में जो अंक लिखा हो, अंक लिखा हो, नंबर लिखा हो। देखिए जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई ये आपका है Polynomial, ये एक बहुपद है, ठीक है, और आपसे कहा जाए कि आप निकालो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यानी आपसे कहा जाए कि भाई एक्स स्क्वायर का गुणांक निकालो, तो अब बताओ एक्स स्क्वायर साथ मल्टीप्लाई में कौन लिखा है, सेवन, तो इसका कोफिशिएंट सेवन हो जाएगा। अब अभी आप कहेंगे भैया आप तो कांस्टेंट बता रहे थे, आप तो चर बता रहे थे, वे चर ही है, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, अचर बता रहे थे, अभी तो आप बता रहे हो कोफिशिएंट कहते हैं इसको, ये कांस्टेंट ही है, लेकिन एक्स स्क्वायर के साथ आ जाने पर इसका नाम चेंज हो जाता है। जैसे आप अपने पापा के साथ जाते हैं तो आप बेटा बन जाते हैं, आप मामा के साथ जाते हैं तो आप भांजा बन जाते हैं, आप चाचा के साथ जाते हैं आप उसके भतीजा बन जाते हैं, वैसे तो आप इंसान ही रहते हैं। तो अकेला तो ये रहेगा तो ठीक, कोई बात नहीं, किसी के साथ मल्टीप्लाई में आएगा तो उसका निकनेम चेंज हो जाता है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स निकालो, यानी एक्स का गुणांक निकालो, इसी वाले में हम बात कर रहे हैं जो ऊपर लिखा है हमने, इसी वाले में, तो एक्स के साथ इंटू में क्या लिखा है सिक्स, तो सिक्स हो जाएगा। तो एक तो इस मत बात हम कर रहे हैं टर्मिनोलॉजी की, इसमें कौन कौन से टर्म्स यूज होंगे, ठीक है। तो एक तो आपका नंबर ऑफ टर्म्स के हिसाब से नाम आपने देखा, मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी, बहुपदी, ठीक। अब आप कोफिशिएंट कैसे निकालेंगे इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखिए <clears throat> अब आपको निकालना है डिग्री ऑफ Polynomial, मतलब Polynomial का जो खानदान है ना, उस खानदान में जितने भी लोग हैं उनके सबकी परिचय दिया जा रहा है कि टर्म के हिसाब से उसका नाम क्या है, उसका कोफिशिएंट क्या होता है। डिग्री का मतलब होता है कि maximum power of, maximum power of variable, variable in given polynomial, given polynomial को हम डिग्री कहते हैं। Is called degree, is called degree of polynomial, is called degree of polynomial. घात यानी बहुपद में चर की अधिकतम घात, अधिकतम घात को हम कहते हैं बहुपद की घात, बराबर बहुपद की घात। यानी बहुपद की घात मतलब मैक्सिमम पावर, चूंकि हिंदी में घात को भी पावर ही कहते हैं। अब यहाँ पर डिग्री अलग चीज होती है, पावर दो, दो इंग्लिश वर्ड हैं, उसमें एक ही इंग्लिश से काम चल जाता है, ठीक है। तो जो मैक्सिमम पावर होगी किसकी, वेरिएबल की, कांस्टेंट की नहीं, एक्स वाई जेड की। जैसे या अब मान लेते हैं हमने लिख दिया seven x power four plus three x square plus six, ऐसे लिख दिया, और हमने कहा इसकी डिग्री बताओ, इसकी डिग्री क्या है, इसकी घात क्या है, डिग्री बताओ यानी कि घात बताओ। तो आप पहले तो तलाशिए कि इसमें वेरिएबल कौन है, चर कौन है। तो आप कहेंगे भाई चर तो एक्स है, वेरिएबल तो एक्स है। तो एक्स की जो मैक्सिमम पावर होती है, जो अधिकतम पावर होती है, अधिकतम पावर क्या है, चार, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, चार।
ये इसको डिग्री निकालने का तरीका होता है, ठीक है। अब डिग्री के हिसाब से इसके नाम भी कुछ तय किए गए हैं, उन्हें समझ लीजिए। <clears throat> देखिए, डिग्री के हिसाब से, पावर के हिसाब से, घात के हिसाब से इनका नामनक्लेचर किया गया। पहला दिया गया लीनियर Polynomial, जिसको रैखिक बहुपद कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो वेरिएबल होता है ना, जो चर होता है, उसकी अधिकतम घात वन होती है। यानी इसमें क्या होगा कि मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल, या ये ना लिखिए आप, क्योंकि मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल का एक नाम दिया आपने डिग्री, घात बताया ना आपने, यानी इसमें डिग्री जो होती है ना, डिग्री ऑफ Polynomial, Polynomial बहुपद की जो घात होती है वो होती है वन। यानी इसमें जो Polynomial लिखा होगा उसमें जो वेरिएबल होगा, जो चर होगा, उसकी अधिकतम पावर वन होगी। जैसे आपने कहा सेवन एक्स ऐसा लिख दिया, या आपने लिखा थ्री एक्स प्लस फोर ऐसा लिख दिया, मतलब टर्म कितने उससे मतलब नहीं है, आपने एक टर्म लिखा, दस टर्म लिखा, वो अलग चीज़ है, लेकिन अधिकतम पावर इसकी वन होनी चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होनी चाहिए, इसमें डिग्री टू होनी चाहिए। अब हिंदी आप जानते हैं डिग्री को घात कहते हैं, इसमें डिग्री टू होनी चाहिए। जैसे हमने लिखा three x square plus four x plus five, ऐसा नहीं है कि अगर x की पावर टू लिखी है तो x की पावर वन होना ही चाहिए, ना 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 ना, टर्म्स कितने भी हों उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, x की पावर टू होना चाहिए उसमें। जैसे <coughs> मैंने लिखा सेवन एक्स स्क्वायर, चलेगा, एक ही टर्म है, इसमें क्या दिक्कत है। टर्म के हिसाब से इसका नाम मोनोमियल है, एक पदी है, डिग्री के हिसाब से ये दो डिग्री का है तो क्वाड्रेटिक है, ठीक है। इसके बाद इसमें डिग्री थ्री होनी चाहिए, क्यूबिक में क्या होनी चाहिए, डिग्री थ्री होनी चाहिए। जैसे मैंने कहूँ seven x cube plus four x, तो ये आपका त्रिघात बहुपद है, क्यूबिक है। या मैं कहूँ nine x cube plus three x square plus four, मतलब एक्स क्यूब होने के बाद एक्स स्क्वायर होगा ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है, हो भी सकता नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, चार डिग्री का नाम जनरली बुक में नहीं दिया होता है, आपके लेवल से मतलब नहीं है, लेकिन लिख देता हूं। चार डिग्री को बाई क्वाड्रेटिक कहते हैं या क्वार्टिक कहते हैं, चतुर्घात। हिंदी में तो कोई दिक्कत नहीं, चतुर्घात चार डिग्री नाम से लग रहा है हिंदी में, तो ये आपका seven x power four plus nine x ऐसा लिखा हो, टर्म कितने कोई मतलब नहीं, अधिकतम पावर चार होनी चाहिए, तो डिग्री के हिसाब से इसका नाम ये लिखा है, ठीक। देखो ये पूरा Polynomial का जो परिवार है ना, उसके परिवार के सदस्यों का परिचय आपके कराया जा रहा है, और बाद में आपसे पूछा जाएगा ये कौन, चाचा, हाँ ये तो मामा है। तो अब एक जैसा चेहरा दिखेगा, तो ध्यान समझिएगा क्या कहा क्या जा रहा है आपसे, ठीक है। एक और नाम आया है कांस्टेंट Polynomial, अचर बहुपद। नाम से लग रहा है जिसमें कांस्टेंट टर्म दिया हो। आपको दे दिया सेवन, केवल लिख दिया सेवन, ओके, इसमें तो एक्स वाई जेड है ही नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। सेवन है तो मतलब सेवन का मतलब क्या लिखा है यहाँ पर, सेवन एक्स नहीं है तो एक्स पावर जीरो है, ठीक है, डिग्री इसकी जीरो होगी। या हमने लिख दिया नाइन, या हमने लिख दिया पाई, क्योंकि पाई कांस्टेंट होता है आप जानते हैं, तो ये आपके कांस्टेंट हो जाएंगे अचर बहुपद। और अगर जीरो लिखा है तो ये जीरो शून्य बहुपद कहलाता है, जीरो Polynomial, ठीक है। इसकी डिग्री डिफाइन नहीं होती है, क्योंकि जीरो को आप चाहें तो जीरो एक्स पावर पांच हजार लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। कभी-कभी आता है कि what is the degree of zero polynomial, zero polynomial की डिग्री क्या होती है, तो आप लिखेंगे not defined. Any power you can write, zero into x power five thousand लिख दो, जीरो इंटू एक्स पावर फिफ्टी लिख दो, तो वैल्यू तो जीरो ही रहनी है ना। तो कभी-कभी पूछा जाता है कि what is the degree of, uh, zero polynomial, तो आप कहेंगे नॉट डिफाइंड। तो समझ में बात यहां तक तो आ गई होगी। तो ये जो आपका इंट्रोडक्शन है ये क्लास नाइन्थ और टेंथ दोनों के लिए था। यही वीडियो नाइन्थ वालों को मिलेगा, यही वीडियो टेंथ वालों को मिल रहा है। तो अब चूंकि हम टेंथ की एक्सरसाइज बताने जा रहे हैं, तो अब पेशे खिदमत है टेंथ लेवल का Polynomial, जो कि बेसिक इंट्रोडक्शन यही इसका यही है। कुछ बातें और बढ़ गई हैं, उनके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। एक यहां पर आएगा zeros of polynomial, zeros of polynomial. अगर इस शब्द का मतलब आप समझिए, हिंदी में लिख देते हैं बहुपद का शून्यक, बहुपद का शून्यक। अगर इस का मतलब समझें हिंदी या इंग्लिश में, तो zeros of polynomial का मतलब होता है कि जो आपका वेरिएबल है ना, जो आपका चर है, उसकी एक ऐसी वैल्यू जो इसको जीरो कर दे। जैसे मैं आपसे कहूं जिसको शून्य कर दे उसको शून्य कहते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई सेवन एक्स प्लस फोर, इसका जीरोस क्या है, एक्स की वो कौन सी वैल्यू है भाई, इसका जो नाम देते हैं ना, Polynomial है तो पी लिखेंगे, और चूंकि ये एक्स के टर्म में है तो यहाँ ब्रैकेट में एक्स लिख दिया जाता है। इसका मतलब होता है पी स्टैंड्स फॉर Polynomial और एक्स का मतलब एक्स के टर्म में होता है। और हिंदी में भी ऐसे लिखते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर हिंदी में हम मजबूरी में है कि बहु कामा एक्स थोड़े लिख सकते हैं, क्योंकि जो मैथमेटिकल इंडिकेशंस होते हैं, जो उनको इंडिकेट करने का तरीका है वो तो यही रहेगा ना, जिसको पी एक्स लिख देते हैं। तो अगर मैं कहूँ इसका जीरोज निकालो, तो आप सिंपली इसको इक्वल टू जीरो कर दीजिए, इसको इक्वल टू जीरो कर दीजिए। तो अगर आप एल्जेब्रा की मदद से, बीजगणित की मदद से इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन एक्स बराबर कितना होगा, माइनस का फोर, तो एक्स की आएगी माइनस फोर अपान सेवन। तो minus four upon seven x की ऐसी वैल्यू है जो इस बहुपद को, इस Polynomial को जीरो कर रही है। तो ये जो x की वैल्यू है ना, इसी को हम इसका जीरोस कहते हैं, शून्य कहते हैं। यानी कि जीरोस क्या होता है, Polynomial में जो वेरिएबल होता है, जो बहु, जो चर होता है, उसकी वो वैल्यू जो इसको जीरो कर दे। ठीक है, अब जरा देखिए एक चीज और देखिए, ये कह रहे हैं geometrical meaning of zeros of polynomial क्या होता है। ज्योमेट्रिकल बोले तो ग्राफिकल मान लेते हैं, क्योंकि ज्योमेट्री ग्राफ पे हम बनाएंगे। यानी कि जो बहुपद के शून्यक निकाल रहे थे ना अभी आप, x की वो वैल्यू जो उसको जीरो कर दे, उसका ज्यामितीय अर्थ क्या है, ज्योमेट्री में उसका मतलब क्या होता है, जरा समझने की कोशिश करो। क्योंकि इस एक्सरसाइज में बहुत कम क्वेश्चंस हैं, केवल डायरेक्ट आपको हाँ ना देना है। ठीक है, जरा समझिएगा। जैसे मैं एक बहुपद लेता हूं, अब चूंकि जो भी हम Polynomial लेंगे उसका ग्राफ खींचना पड़ेगा आपको, उसको ग्राफ पे प्लॉट करना पड़ेगा, और ग्राफ का प्लॉट आपके यहाँ एक डिग्री का है, इसलिए हम एक डिग्री का ही ले लेते हैं। मैं ग्रा-, उसका नाम हमने क्या बोला, पी एक्स लिखोगे, और मैंने यहाँ लिख दिया टू एक्स प्लस वन, ऐसा हमने ले लिया, या two x plus, x plus two ले लेते हैं, थोड़ा सस्ता वाला ले लेते हैं हम, जरा इसको थोड़ा सस्ता वाला लिख देते हैं। तो ये लिख देते हैं हम एक्स प्लस टू। अब देखो इसका ग्राफ प्लॉट करना पड़ेगा पहले, फिर मैं समझाऊंगा इसका लफड़ा क्या है। देखो ध्यान से, ग्राफ प्लॉट करने का तरीका क्या होता है, x का मान रखो और px का मान निकालो। तो आप कहेंगे ग्राफ में तो हमने x axis पढ़ी है और y axis पढ़ी है, px तो माना नहीं, तो जो px का है ना, इसी को आप y मान लो। अब ग्राफ प्लॉट करने का तरीका क्या होता है, इसकी डिग्री क्या है, इसकी घात क्या है, वन, तो इसको रैखिक बहुपद कहेंगे, लीनियर क्वाड्रेट, लीनियर, लीनियर Polynomial. और लीनियर का मतलब लाइन, यानी यहाँ पर जब हम ड्रॉ करेंगे, जब खींचेंगे तो एक लाइन बनेगी। ठीक है, तो इसमें करेंगे क्या, हम x का मान रखेंगे और y का मान निकालेंगे। अब आप कहेंगे x का मान रखो पाँच हजार, ऐसी वैल्यू रखेंगे जो ग्राफ में प्लॉट हो जाए। ठीक है, तो देखो तरीका क्या होता है, हम x की दो वैल्यू रखे दे रहे हैं कोई, ठीक है, ऐसे दो वैल्यू हम रखे दे रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर x का मान हम दो रखे दे रहे हैं, तो मैं x का मान रख रहा हूं और y का मान निकाल रहा हूं, ठीक है। अब देखिए चूंकि इसका हम ग्राफ खींचने जा रहे हैं तो यानी कि x की वैल्यू हम रखेंगे और उसके करस्पॉन्डिंग y निकालेंगे, ठीक है। आप कोई भी मान रख दो, मैंने x को रख दिया जीरो पहले। अब जरा x को जीरो करके देखो कितना, जीरो प्लस टू, तो y कितना आएगा, y to आएगा, ठीक है। तो अगर आप इसका कोऑर्डिनेट देखें, आपने नाइन्थ लेवल में पढ़ा है कोऑर्डिनेट, तो आप इसका कोऑर्डिनेट क्या पढ़ेंगे, x कामा वाई, एक एक पॉइंट और बढ़ाए दे रहे हैं तो जीरो कामा टू हो जाएगा। x का मान कुछ और रख दो, कुछ भी रख दो, हम माइनस टू रखे दे रहे हैं। तो जब माइनस टू रखोगे तो माइनस टू प्लस, हमने जानबूझ के माइनस टू रखा है क्योंकि मेरे पास ग्राफ नहीं है। हम ग्राफ प्लॉट करेंगे तो हम आइडिया से प्लॉट करेंगे ना, इसलिए हम ऐसी एक्स की रखी है जो y को जीरो कर दे। तो y का मान क्या आएगा, जीरो, तो कोऑर्डिनेट क्या होगा, माइनस टू कामा जीरो। अब देखो, अब जरा ग्राफ प्लॉट करते हैं। वैसे तो देखने से मालूम हो गया है कि x की वैल्यू जो माइनस टू रखी है तो y जीरो मिला है, और अभी हमने कहा कि x की वो वैल्यू जो y को जीरो कर दे, जो px को जीरो करे, उसी को शून्य कहते हैं, उसी को जीरोस कहते हैं। तो यही जीरोज हुआ नहीं हुआ। लेकिन अगर हम ग्राफ में प्लॉट करके दिखाना चाहें तो ग्राफ में दिखाने का तरीका देखिए क्या होता है। देखिए ध्यान से, ग्राफ बनाना आपको आता है इसलिए उसमें ज़्यादा डिटेल में जाएंगे। आपने ग्राफ लिया, उसमें एक क्षैतिज एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींची एक्स एक्सिस, ये ऊपर लाइन खींची वाई एक्सिस। यहाँ पर ग्राफ में देखा होगा बहुत सारे कॉलम होते हैं, तो ये zero one two three four minus one minus two minus three minus four one two three four minus one minus two minus three ऐसे ही होगा ना। एक्स का मान वन टू थ्री फोर, यहाँ पर minus one minus two minus three, यहाँ पर वन टू थ्री फोर, यहाँ माइनस वन माइनस टू ऐसे लिखा जाएगा ना। अब देखिए पॉइंट कैसे लिखेंगे, जीरो कमा टू कहाँ होगा, जहां x का मान जीरो हो और y का मान टू हो। X का मान जीरो है, y का मान टू है, यहां पर पॉइंट आपको मिलेगा, ये जीरो कामा टू पॉइंट है, ये वाला पॉइंट। और माइनस टू कामा जीरो कहाँ होगा, जहां x का मान माइनस टू हो। और जब इनको मिला दोगे ना ऐसे, इसको दोनों को ऐसे मिला दो और इस लाइन को बढ़ा दो, ऐसे लाइन को मिला दीजिए। अब देखो ध्यान से, x की वो वैल्यू जिस पर y जीरो हो, और y जीरो होता कहाँ है, इस लाइन पर, यानी इस लाइन पर जहां जहां ये जो कर्व है ना वो कट करेगा वहां वहां y का मान जीरो होगा।
और वही वैल्यू आपको उस बहुपद का शून्यक होगी। तो आप कहेंगे इस पॉइंट पर शून्यक है, इस पॉइंट पर वो जीरोस दे रहा है, यानी इस पॉइंट पर, यानी एक्स की वैल्यू जो माइनस टू रखा था वाई जीरो आया, तो आप कहेंगे इस पॉइंट पर वो जीरोस दे रहा है। तो एक तो होता है कि ग्राफ को देख करके बताओ कि भाई किस, कितने जीरोज हैं, कितने शून्यक हैं, तो जहां जहां वो ग्राफ एक्स को कट करेगा वहां वहां वाई जीरो हो जाएगा, वही एक्स की वैल्यू होगी, ठीक है। तो ये तो फंडा हुआ जाकर के ज्योमेट्री की मेथड से कैसे हम जीरोज निकालते हैं उसको देख करके, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल समझ लीजिए। <clears throat> देखिए ये NCERT का एग्जाम्पल वन है, क्योंकि एक्सरसाइज में बहुत सारे क्वेश्चन है नहीं, इसलिए हमने कहा एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं। इसमें ये ग्राफ बने हुए हैं, ये एक्स एक्स डैश लाइन है, ये वाई वाई डैश लाइन है, ये ग्राफ पाँच छः बने हुए हैं और इसमें कह रहे हैं कि इसको देखिए और इसके नंबर ऑफ जीरोज बताइए कि किसमें कितने शून्यक हैं। अभी हम जीरोज निकालने का तरीका आपको बता दिए हैं। क्या तरीका होता है कि ग्राफ में जहां पर भी जो कर्व है ना, कर्व को हिंदी में वक्र कहते हैं, इंग्लिश में भी कर्व ही बोला जाता है, जहां पर एक कर्व है ना, जहां पर एक्स को कट करेगा वहां वाई जीरो हो जाएगा, और एक्स की वो वैल्यू जो वाई को जीरो कर दे उसी को शून्य कहते हैं, उसी को जीरोज कहते हैं। तो जितनी जगह कट करेगा उतनी जगह वाई जीरो होगा। तो अगर मैं कहूं इसमें कितने नंबर ऑफ जीरोज हैं, लिखेंगे कैसे, नंबर ऑफ जीरोज लिखा जाएगा, नंबर ऑफ जीरोज, शून्य की संख्या, शून्यकों की संख्या, ये लिखनी है आपको, ठीक है। हम इसी के आगे सब में लिखे दे रहे हैं। इसमें बताइए कितनी जगह एक्स को कट कर रहा है, तो आप कहें भैया ये एक जगह कट कर रहा है, तो इसके कितने जीरोज होंगे, इसमें एक जीरोज होगा, सही कह रहा हूं मैं ना। यहां पर एक कितनी जगह एक्स को कट कर रहा है, दो जगह, तो इसके कितने जीरोज होंगे, दो जीरोज होंगे, वहां लिखेंगे उसके आगे, ठीक है। यहां पर एक दो तीन, तीन जीरोज हो गए। यहां पर एक जगह कट कर रहा है, एक जीरोज होगा। यहां एक जगह कट कर रहा है, यहां पर एक जीरोज होगा। यहां एक दो तीन चार, यहां चार जीरोज होंगे। समझ में बात आई नहीं आई? बस ग्राफ को देख करके आपको नंबर ऑफ जीरोज बताने हैं, ठीक है। अब देखिए NCERT EXERCISE 2.1, वही क्वेश्चंस हैं जो अभी हमने एग्जाम्पल में बताए। उन्होंने कहा ये ग्राफ दिया हुआ है, ये ग्राफ बना हुआ है एक्स, एक्स वाई प्लेन पे, तो नंबर ऑफ जीरोज बताने हैं, शून्यकों की संख्या। अब बताओ ये वाला जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस पर कितने पॉइंट पे कट कर रहा है? आप, आप कहेंगे एक पॉइंट पे नहीं, इसमें शून्य कितने होंगे, जीरो, ठीक, डायरेक्ट लिखेंगे शून्यकों की संख्या जीरो, ठीक। इसमें कितने पॉइंट पे कट रहा है, वन, कितने शून्य होंगे, जीरोज होंगे, वन। इसमें एक दो तीन कितने होंगे, तीन। जहां जहां ये ग्राफ वाई एक्स को कट करेगा वहां वहां वाई का मान जीरो होगा। जितनी जगह एक्स को कट करेगा उतनी जगह वाई का मान जीरो होगा। तो इसका मतलब एक्स की जिस वैल्यू पे वाई जीरो है वही उसका जीरोज होता है, वही उसका शून्य होता है।
इसमें देखिए कितनी जगह कट कर रहा है, दो जगह, तो नंबर ऑफ जीरोस दो हो गए। इसमें कितनी कट कर रहा है, एक दो थ्री फोर, आधी हिंदी आधी इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए, तो कितने जीरोज हो जाएं, फोर। ये वन टू थ्री, थ्री हो गए। तो इस प्रकार से ग्राफ की मेथड से जीरोज निकालना होता है, और क्यों कैसे ये अभी आपको समझाया जाएगा, ठीक है, ओके।